राम यदी भागवान होते तो इस सूप्रेम कोट में बैठा हुआ मानोहीन जज्मेंट दिया तब नव बना भागवान रहते तो सीधे बन जाता है मंदिर लेकिर राम भागवान नहीं है वो कालपनिक है ये मैं चुनवति के साई इसलिए कि उन्हें सूप्रेम कोट अफ इंडिया ने जज्ज्मेंट दे चुका है कि रामायन कालपनिक गरंथ है इस देश में राम मंदिर बन जाने से देश का विकास हो जाएगा देश के परधान मंदिर कहते हैं कि हम हिंदू है सनातनी हैं दूसरा को धर्म की सिख्छा देते हैं उनकी माता जी की देहान थो गई क्या उनको को भी देखा थे क्यों बाल मुराय थे वो अपने माता का सरा तन्धार्म सीधे कहेगा हम ब्रहमन रास्ट काइम कर दिया यानि 85% दली तोवी से तुमको मैं गुलाम बना लिया फिर गले में हंडी पीछे जारू बांधने का काम करेगा हर्म और भगवान के नाम के लिए उनके पास पैसा है बजट है समय है अदेश में सिख्षा की बजट को कम कर दिया इसकूल कोलेज बनाने के लिए उनके पास समय नहीं है अब इसको सनातन के घंटी अब मनुवादी लोग हम सनातनी है हम सनातनी है 222 के पहले हिंदू हिंदू कायोजन किया गया था जहां परफेसर लक्षमन यादो और नेशनल दस्तक के संपादक संभुकमार सिंग भी आये थे यहां बहुत सारे लोग यहां ही कठा हुए तो लगभग एक हजार की संख्या में लोगी कठा हुए है और राजा महिसा सूर का सम्मान दिवस मना हैं महिसा सूर का तो होना ही नहीं चाहिए इसलिए कि महिसा सूर को जब हम मान ले रहे हैं तो दुर्गा को भी मनना परेगा यह लक्षमन जादो जी ने हम लोगों को कुछ टिप्स दिया रहा गई बसावन भुया वावा का तो हमारे जो ओवी सी के लोग है जाहां जिस में जनमें OVC में बसावन भुया वो समाज के लोग यहां मंदिर बना दिया जबकि बसावन भुया के नाम पर यहां कोई कॉलेज बनाया जाता तो जादे अच्छा होता और अंबेदकर फूले जी जो हमारे पुर्वजों का इतिहास है उसी इतिहास को दोहराया जाता ले समाज के लिए लरे मुसहर के लिए दुशाद के लिए तेली के लिए जादो के लिए सबी जाती के लिए उन्होंने समाजी के लाराई लरने का काम किया और उन्हों मनुवादियों ने इन्हें बावा बनाकर बसावन भुया बावा का नाम दर्ज कर दिया लोगों के दिमा मेरे बिरासत के लोग को मनवादी तो हमारे साथ आएगा मैं जब कहूंगा इनकलाब जिन्दा एक भी आरे से वाला मेरे साथ रहेगा तो मेरे राग में इनकलाब जिन्दावाद इनकलाब जिन्दावाद एक मिनट में हम ठकेंगा उमाइक हम से ले लेगा तो मेरे ही लोग जो समात सुधारक थे, उनको वो हमारे लोगों के बीच में भगवान, बावा, जोगी बना दिया, जिस करण हमारे लोग, जो मुर्ख ही कहेंगे हम, वो मंदिर बना कर उनको पुझने का काम किया, यहां हजारों लीटर दूद हर एक साल चरहाई जाती है, और हमारे गरीब के बच्चे दूद के बिना मर रहे हैं, उन्हें फिरी में दूद देने वाला कोई नहीं है, लेकिन, इन गलत परंप्राव से मुक्ती दिलाने के लिए समाज, गाओ, देहाद, सब जगा हम लोग का टीम जा रहा है, बसावन भुईया को जो कबजा कर लिया है लोगों ने, उ इसे महात्मा फूले थे, अंबेदकर जी है, साहु जी महराजों वो इसे हमारे बसावन भुईया बवा हैं, हमको उन रूप में मनेंगे, मनुवादियो दिवारा भागवान घोसित किया गया, इसको हम लोग नहीं मनेंगे, बनेगा, बनेगा, पचीस में आधरनिये पर कॉलेज का निर्वान इस ग्राओं में होकर रहे हैं। और शराद कर्म मत किजिए, लंबा साधी बीबा मत किजिए, धर्म के नाम पर चंदा मत दिजिए, आप करजाकार के जो चंदा देते हैं, उस चंदा देनाई बंद किजिए, जो आपको सिक्षा दे रहा है, वो खुद इस चीज़ को नहीं मानता है। गुलाम नहीं जा रहा है, उनका बढामनों का बच्चा, सबर्नों के बच्चे बीदेश में पढ़ते हैं, और हमारे बच्चे कहते हैं, कामर लेके जाओ बेटा, तुम कामर लेके जाओ, बाबा को जल चला करके आओ, तुम अगला बेर मैट्रिक में 70% से पास कर जाएगा तो फिर वो अपने बेटक बिद्यस में को पढ़ते हैं? अधाया था, और हमारे लोगों को ठक करके बावार, आज देश के बिच बावा है और स्मविदान को बेच रहा है, रेल बेच रहा है, वेच है, आज बेच बावार प्तल त बहुते हैं ऑप grasp है है मैं मैं इसे दिना चाहता हूँ कि अजोधिया कासी मसुरा में बढ़िया बिस्वी जाले बनाओ जिसमें सभी लोग के सभी के बच्चे पढ़ेंगे तुम्हारे बच्चे तो जो ऐसे जाकर पढ़ते हैं जियो इन्वर्सिटी में 22 जन्वरी को उद्गातान होने वला है कौन चीज़ का अरे बताइए राम यदी भगवान होते तो इस सुप्रेम कोट में बैठा हुआ मानों ही न जजमेंट दिया तब न उबना भगवान रहते तो सीधे बन जाता है मंदीर जजमेंट कौन दिया हमारे आप जैसे मानों जो सुप्रेम कोट में बैठा हुआ है हम भगत हो सकता है भगत इसलिए दे दिया लेकिर राम भगवान नहीं है वह काल्पनिक है यह मैं चुनवती के साई इसलिए कि 1976 में सुप्रेम कोट अफ इंडिया ने जजमेंट दे चुका है कि रामायन काल्पनिक गरंत है इसलिए उसक के 85% OVC को हिंदू और राम के नाम पर भठकाने के लिए यह मोदी भाजप्पा की सरकार यह सब काम कर रही है वो देश के अभिकास नहीं कर रहा है मोदी धार्म और भगवान के नाम के लिए उनके पास पैसा है बजट है समय है अदेश में सिक्षा की बजट को कम कर दिया इश्कूल कॉलेज बनाने के लिए उनके पास समय नहीं है अब इसको सनातन के गंटी अब म tarafदी लोग हम सनातनी है हम सनातनी है 222 के पहले हिंदू हिंदू राष्ट्रे दिक्कत क्या है माहिने क्या है असल माहिने देकि हिंदो रास्ट का मतलब है कि ब्रहम्मन रास्ट काइम करना आने वाले बर्सों में यही अफ सनातन धर्म सीधे कहेगा हम ब्रहम्मन रास्ट काइम कर दिया यानि 85% दली तोबी से तुमको मैं गुलाम बना लिया फिर गले में हंडे पीछे जारू बांधने का काम करेगा यह बहुत जल्द घोसना कर देगा यदि 2024 में भाजपक के सरकार को लोग नहीं उखार फेका तो उसके बाद ब्रहमन राष्ट की घोसना होने जा रही है लोगों के बीज जा रहे हैं ज práanja रहे हैं लोगों में जागरिती ला रहे हैं अंदोलन होगा कि सफ़लों पाएंगे एक दाम सफ़ल होगे जाएंकिक सफ़ल कईसे नहीं होगे गव झाल झाल